हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं मुझे घूमने का बहुत शौक़ है और अधिकतर मैं अपनी Scorpio में घूमता हूँ। जहाँ भी जाता हूँ मैं मोस्टली अपनी कार में ही सोता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये बेड है और बेड होने के, कार में सोने के कई सारे फ़ायदे हैं। सबसे पहला तो जाहिर सी बात है आप पैसे सेव करते हो, और दूसरा कई बार जब हम घूमते हैं तो अक्सर आपने भी नोटिस किया होगा कि जब हम किसी भी जगह जा रहे हो तो रास्ते में बहुत अच्छी अच्छी जगह आती है जो आपको देख के लगता है कि वाह, बट वहाँ पे कोई होटल वगैरह ऐसा कुछ नहीं होता, वो मोस्टली फॉरेस्ट का एरिया होता है। तो वहाँ पर आप रुक के इसमें रह सकते हैं रात को। और इसके अंदर सिर्फ बेड ही नहीं बल्कि मैं कुकिंग का मेरा सारा सामान होता है, मैं कुक भी खुद करता हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये बेड अगर आपके पास Scorpio गाड़ी है या कोई और भी गाड़ी है तो बेसिकली प्रिंसिपल तो लगभग सेम ही रहेंगे। तो अब दिखाता हूँ आपको बनाना कैसे है। पहले ले तो ये देखिए, ये मैंने ऐसा ही प्लाईवुड का यूज़ किया है। दिखाना है। तो ये आप थोड़ा सा मैं नीचे से दिखाऊं आपको। तो यहाँ पर नीचे दोस्तों ये मैंने एक लोहे का फ्रेम है ये ऐड किया है और यहाँ पे इसको स्क्रूज़ के साथ ये देखिए अटैच किया। और इस लोहे वाले फ्रेम के ऊपर मैंने ये प्लाईवुड इसको ऐसे जोड़ दिया है। तो बेसिकली यहाँ पर नीचे पहले जो बैक सीट्स थी वो हुआ करती थी, जो मैंने अब यहाँ से निकाल दी है। तो ये देखिए इसमें मैंने कुछ ऐसे नट बोल्ट लगाए हुए हैं और उससे बेटर फिर मेरे को लगा कि ये जो टाई बेल्ट्स होती हैं ये यूज़ करूँ। तो यहाँ से और इस एरिया से सीट्स आपने निकाल देनी है। उसके बाद ये पीछे वाला प्लेटफॉर्म बना दिया। तो इस प्लेटफॉर्म को बनाते हुए एक चीज़ बहुत ध्यान रखनी है कि इसकी ऊंचाई कितनी रखनी है मेनली। तो उस प्लेटफॉर्म की ऊंचाई इतनी रखनी है कि जब हम उसके ऊपर ये हमारा बोर्ड है ये लगाएं तो ये स्ट्रेट लाइन में फिट हो जाए और इसको इसको यहाँ से सपोर्ट मिले। और दूसरी एक चीज़ मैंने सपोर्ट के लिए ये आगे ये ग्रिल लगाई हुई है, जो कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि सब कुछ निकल जाता है और वापस आप इस सीट को यूज़ में ला सकते हैं। तो ये देखिए, ये जैसे इसको ऐसे ये हट जाती है, सब रिमूवेबल है। इसको हम हटा के इसके ऊपर ऐसे रख देते हैं जब हम ट्रैवलिंग कर रहे हैं नॉर्मल, और ये भी ऐसे ये निकल जाता है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को मैं निकाल देता हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखिए, ये दूसरी और ये हमारी सीट वापस से रेडी है बैठने के लिए। तो देखिए दोस्तों, ये फ्रेम कैसे लगाना है। इस सीट के पीछे आप देखेंगे कि मैंने ये एक ऐसे ये लोहे का ऐसे एक सपोर्ट के लिए ये बनवाया हुआ है दोनों तरफ, और ये इसके अंदर डल जाता है। तो अब मैं इसको आपको ना दोबारा से पूरा असेंबल करके दिखाता हूँ स्टेप वाइज कैसे करना है। सबसे पहले तो आपको ये सीट ऐसे फोल्ड करनी है। अब जब ये फोल्ड कर दोगे तो ये एंगल आपने यहाँ पे ऐसे लगाया और उसके बाद आप बेसिकली जो आपकी ये शीट है प्लाई की, इसको इसके ऊपर आपको ऐसे लगानी है। तो ये एक फ्लैट हो गया। तो अब ऐसे ही हम दूसरी तरफ ये इसका सपोर्ट लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, बन गया ना पूरा। इसके ऊपर आप अपना मैट्रेस बिछा सकते हैं, जैसे भी आप बनाना चाहें। जो बेसिकली मैंने जो ये सिस्टम बनाया है, ये मैंने इस सीट को, बीच वाली सीट को रिटेन रखने के लिए ऐसा बनाया है। नहीं तो मैंने एक बार बीच वाली सीट भी निकाल दी थी और पूरा फ्लोर पे बेड बनता था, तो वो भी आप कर सकते हो। लेकिन उसमें फिर आप ये बार बार तो नहीं लगा सकते बीच वाली सीट निकाल के बार बार, तो पर वो फिर परमानेंट होता है। ये इस सिस्टम में ये है कि आप बीच वाली सीट आराम से यूज़ कर सकते हैं दिन में, रात में जब आपको सोना है तो आप ये बेड बना के सो सकते हैं। और क्योंकि मैं अकेला घूमता हूँ तो मोस्टली फिर जैसे बला बला ऐप होगी, उसके थ्रू आप दूसरे पैसेंजर्स को भी अपने साथ ले जा सकते हो और आपका जो फ्यूल है वो भी आप बचा सकते हो। तो मैं ऐसे भी काफ़ी करता हूँ। तो उस हिसाब से ना होटल का खर्चा ना फ्यूल का खर्चा, और मतलब आप काफ़ी इकनॉमिकली घूम सकते हैं और ज़्यादा घूम सकते हैं। तो ये जैसे आप देख रहे हो पूरा ये इसकी जो लंबाई है सवा छः फुट है। आराम से लंबे लंबे लोग भी सो सकते हैं, दो तो बड़े आराम से सोते हैं, तीन भी हम सोए हुए हैं इसके अंदर। एक मैं आपको इम्पोर्टेंट चीज़ बताऊंगा, इसमें आप अगर इस तरफ बैठते हैं तो यहाँ पर आप बैठ के काम कर सकते हैं आराम से, आपका सिर नहीं लगेगा। इस तरफ बैठ भी सकते हैं। और जैसे कि आप देखें नीचे सामान पड़ा है कुछ, लेकिन इसके अंदर अपना कुकिंग का सामान या और भी सामान, आपका काफ़ी सामान आ जाता है आराम से ना, आप सब कुछ रख सकते हैं अंदर, काफ़ी स्पेस है। अभी मैंने तो कहीं पे रह रहा था तो वहाँ से सामान <laughs> उठा के लाया हूँ, तो सब ऐसे ही बिखरा हुआ है। लेकिन अगर आप इसको प्रॉपरली सेट करेंगे तो काफ़ी अच्छे और काफ़ी सारा सामान आ जाता है इसके अंदर। इवन मेरे पास एक सिलेंडर गैस का छोटे वाला पाँच के जी का वो भी आ जाता है इसके अंदर, और साथ में एक जो पानी का camper होता है छोटे वाला, दस लीटर वाला, वो भी आराम से आ जाता है। तो ओवरऑल और इसमें बड़ी अच्छी नींद आती है, ये बहुत अच्छी बात है। सर्दी हो थोड़े थोड़े आपने शीशे डाउन करने और आराम से इसमें सोइए, बहुत अच्छी नींद आती है रात को। और प्राइवेसी के लिए मैंने जैसे ये थोड़ा सा आप विंडो में ये शेड लगा सकते हैं या कर्टन ही लगा सकते हैं, तो बिल्कुल आराम से आप घूमें। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो Scorpio को कैसे आप Mini RV में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आगे आने वाले टाइम में मैं आपको अपनी जो मेरी car camping की वीडियोस हैं वो भी मैं अपलोड करूँगा। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे करें ताकि आपको नोटिफिकेशन आते रहें मेरी अगली वीडियोस के। और अगर आपको कोई क्वेश्चन है इसके बारे में तो वो आप मुझसे कमेंट्स में लिख के पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट टाइम।